जोटी नातिशमारंभाम नाथया मनमत्यमाम अस्मदाचार्य पर्यंतां अम्दे स्वर्परंपराम आज का प्रशंग है कि ब्रिंदावन में एक महराजी होते थे वह गदिय शाय अंकाल अपने शिश्य परिकारों को प्रवचन सुनाये करते थे एक दिन उन्हों ने प्रवचन में शुनाया कि ठाकुर्जी जो है भांडी रवन में जा करके पीतामबरी पहंगर के सोने कामों को दभारण करे के कामों में गुंडल पहंगर के गईया चराते थे तो उनका जो गोश्च यह था उसे ऐसा लगा कि यह जिससे आज कल पर्शों की बात हो उसे यह नहीं पता था यह दो-तीन हजार साल पहले की बात है उसे ऐसा विश्वास हुआ कि यह दो-तीन दिन पहले की बात है और मैं भी जाता हूं भांडी रवन में गईया चलाने के अब मैं ठाकुर जी को तो खोजूंगा वहाँ पे ठाकुर जी कहां है ठाकुर जी मिल नहीं रहे हैं मुझे तो एक भी दिन मिले नहीं मैं उनको ढ़नाने का प्याश करूंगा अच्छा उसका नाम जो है उसको लोग भूदू बुलाते थे अब वह भूदू अगले दिन गईयों को लेकर के भांडेर बनने गया गईयों को चर्णे के लिए छोड़ दिया अठाकुर जी को खोजने लगा खोस्ते खोस्ते परशान हो गया थाकुर्जी उस दिन उसे नहीं मिले अगले दिन वापुना है बांडेर बन गया गईयों को चरने के लिए छोड़ दिया थाकुर्जी को खोजने लगा थाकुर्जी को दया आ गई उन्होंने का ये भफ्त जो मुझे खोज रहा है अंदू अब इससे दर्सम देना चाहिए थाकुर्जी बहुत से गईयों के जुन्ड को उसमों को लेकर के भांडेरवन में आए और जब मुझों ने देखा कि ठाकुर्जी सामने आ रहे हैं देकर के बहुत ही प्रसुन हो गया वस्तामर चरणों में लेठकर के शास्चंद प्रनाम कि ठाकुर्जी कहते हैं देखो आए तुम मुझे ढून रहे हैं तुम्हारे पास आ रहे हैं कुछ भोजनमी इत्ताजी की विवस्ता कि यह हो कुछ लाय हो मेरे लिए बहुत बख्ति के पास दो रोटियां थी ठाकुर्जी दोनों रोटियां अब बहुत बख्ति के पास कुछ बचा तो है लेकिन जाकुर्जी कहते हैं देखो इतने से मेरे पेट भरा नहीं और कल तुम और रोटियां लेकर के आना कि मुझे भी तो कुछ नहीं मिला अधिक तो अधिक लाना ही लाना है अब अपने गईयों को लेकर के आया आज साम में किसी से उस बातों को उसने बताया नहीं किसी से शेयत नहीं हिया उसने कि अगले दिन जब बहिए ओडियों बोलेका जाने लगा तो गुरूजी से कहता है कि मुझे आज दो रोटियों के लिए जाने जो आते तुम्हें देंगे लेकिन तुम कहते हो कि ठाकुर जी आते हैं पाने के लिए एसा जूट ना बोलो जूट नहीं गुरुजी मैं जूट नहीं बोला हूं गुरुजी स्वें मेरे पास आते हैं और वह जो भुदू गुरुजी कहते हैं उससे कि देखो यदि ठाकुर जी तुम्हें दर्शन देने के लिए आते हैं तो तुम ठाकुर जी को लेकर के मेरे पास आओगे जूट नहीं पहुत दर्शन करूंगा तो जूट गुरुजी जैसे आपकी आग्या भुदू गया बांडीरवन पहुंच गया वहां ठाकुर जी आए ठाकुर जी को रोटियों जिमा करके वह कहता है कि देखे ठाकुर जी आपको हमाए गुरुजी की पास दर्शन करने के जिसना पड़ेगा या भाप कर दर्शन पाना चाहते है कि आपको जीने का ये संभव नहीं है लिए नहीं जाओंगा को तो भुदू कहता है कि मेरे गुरु का और जैश है येदि आप नहीं जाएंगे तो आपका और हमारा कोई नाता नहीं है आप जाईए मैं आपको जोड़ करके जाने लगा तो ठाकोर जी कूद करके उसकी गोद में जाकर के बैठके करते कि देख देख भाई बहुदू तुझ सब कुछ कर ले तुम मुझे छोड़के ना जा तुझ जहां कहेगा मैं वहां चलूंगा और भूदू भागत ने अपने कमर पर ठाकुर जी को बिठा करके लाला को बिठा करके आश्रम में ले आए जब गुरु जी ने ऐसी से भी देखी कि ठाकुर जी भूदू की गोद में बैठके कि आ रहे हैं तो तुरंत जाकर के चरणों में शाष्टां प्रणाम करें जिसके ठाकुर जी के नहीं उस भूदू के उस भूले भगत की चरणों में जाकर के उन्होंने प्रणाम करें गुरु जी ने का धन्य है तेरी भक्तिद और धन्य है तू यह शत्य घत्ना है आप भी ठाकुर जी को जिस रूप में पाना चाहेंगे यदि खोजेंगे तो ठाकुर जी मिल जाएंगे आज कर तो कहावत भी चलती है तो जोगे तो भर्वान ही जाएंगे तो हमारे हिर्दय में सच्ची प्रेम होनी चाहिए थाकुर जी को पानी जलत होना चाहिए तो जब सक्ची निष्टा सक्ची प्रेम